मस्कार दोस्तो मैं हूँ अंकित नीरेज एक्स्प्लेंस पर और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक आतिहासिक फिल्म के बारे में जिसका नाम है मंगोल दा राइज आफ गेंगिस खान ये फिल्म मंगोल शासक चंगेश खान के जीवन की कहानी है फिल्म की शुरुवात में पशिमी चीन की 1172 की दास्ता बताई गई है जब वहाँ टैंगूट वंच का राज था वहाँ अलग-अलग मंगोल समुदाय रहते थे और हर कबीले के मुख्या को खान कहा जाता था इन कबीलों के बीच लगाता तनातनी होती थी जिसके कारN बहुत सारी जान जाती थी मंगोलों की दुनिया में लड़ाय और जिंदगी के कोई नियम कानुन नहीं होते थे इसलिए इन लोगों को एक ऐसे खान की सख्स जरूरत थी जो इन लोगों को एक साथ ला सके येसु गाई एक छोटे से कबीले का खान है जो सामराज के पस्यमी छोर पर रहता है चंगेश खान के कहानी तब शुरू होती है जब येसु गाई अपने कभीले के लोगों के साथ अपने 9 साल के बेटे तिमुजीन के लिए लड़की की खोज में निकलता है जो उसकी पत्नी बन सके रात में येसु गाई अपने दोस्त के कभीले के लाके में आराम करने के लिए रुखता है तिमुजीन अपने घोडे को देख रहा होता है तबी बोट नाम की लड़की उसके पास आती है और उसका नाम पूछती है तिमुजीन बोट को बताता है कि वो एक ऐसी लड़की की ख बीले के खान की बेटी से हो राजनीतिक कारणों की वज़े से मगर तीमुजीन जिद करने लगता है और ये सुगाई को उसकी बात माननी पड़ती है बोट और तीमुजीन की शादी तय हो जाती है मगर ये दुनों एक दूसरे से पांच साल के बाद ही मिल सकते हैं जाते वक् और वापस आने का वादा करता है अपने गाउँ वापस लोटते वक्त ये सुगाई और उसके साथी रास्ते में ही कैम्प लगाते हैं कुछी दूर पर एक दुश्मन खान का भी कबिला होता है दुश्मन खान ये सुगाई के पास एक कटोरा दूद भिजवाता है शान्ती के इस समझाओते को हाथ से निकलने नहीं दे सकता था येशुगाई सारा दूद पी जाता है इसी के कुछ देर बाद उसके सीने में दर्ध होने लगता है और उसके मौत हो जाती है तिमुजीन अपने पिता के पास जाता है मगर येशुगाई के लोग उसकी परवार नहीं कर नहीं करा दोलेता है ये शुगाई कि सारी संपत्ति उसका सलाहकार तार्गुताई हतिया लेता है तिमुजीन के मां गुस्सें कहती है किresso को एक दिन मार डालेगा तर्गुताई तिमुजीन को मार डालने का मन बना लेता है मंगोल कभीलों की प्रथा के हिसाब से बच्चों को नहीं मारा जा सकता था इसलिए तिमुजीन की लंबाई की जांच होती है उसे एक बैल गाड़ी के पहिये से नापा जाता है और उसकी लंबाई बैल गाड़ी के पहिये से कम होती है इसलिए तारवुताई उसे छोड़ देता है और कहता है कि वो अगले सर्दियों में आएगा तीमुजीन को मारने के लिए पलक जपकते ही समय बीथता है और सर्दियां आ जाती है तीमुजीन के पास भागने के लिए कोई जगा नहीं होती है उसे याद आता है कि उसके पिता उससे कहा करते थे कि भगवान टेंगरी उसे मुश्किलों से बचाएंगे इसलिए वो पवित्र परवत पर चढ़ने को निकल पड़ता है राशते में जमी हुई जील को पार करते वक्त जील की बर्फ तूट जाती है और वो जील में गिर जाता है उसकी जान जमुका नाम का एक लड़का बचाता है जमुका और उसका छोटा भाई तीमुजीन को अपने घर ले जाते हैं तिमुजीन उन्हें शुक्रिया करता है और जमूका का भाई बनने की बात कहता है फिर दोनों दूध में अपने खून की बुंदों को मिला कर पीते हैं अपना भाई चारा दिखाने के लिए अगली सुबा तारगुताई के लोग तिमुजीन को खोज निकालते हैं और उसे अगवाह कर लेते हैं मगर उसकी लंबाई चेक की जाती है और पता चलता है कि तिमुजीन की लंबाई बड़ी ही नहीं है इसलिए उसके गले में लकडी का कॉलर बांद कर तर्गुताई उसे जहां भी जाता है अपने साथ ले कर जाता है कुछी दिनों बाद एक बार फिर से तिमुजीन की लंबाई जांच की जाती है और दुबारा पता चलता है कि वो बैल गाडी के पहिये से छोटा है इस समय हर रोज उसे एक बुढ़ा आदमी खाना खिलाता था एक दिन बारिश होने लगती है और सब लोग अपने अपने टेंट के अंदर चले जाते हैं बुढ़ा आदमी मौका देखकर तिमुजीन को आजाद कर देता है और तिमुजीन वहां से भाग जाता है भागते भागते वह तेंगरी के मंदिर में पहुचता है और वहां उसे एक सफेद रंग का भेडिया दिखाई जîtता है और अगली ही सीन में उसके गले पर पड़ा लकडी का कौलर तूड जाता है और वह गिर जाता है अब सीन बदलता है और 1186 का समय आता है तिमुजीन बड़ा हो चुका है और अब भी वो तारगुताई से भाग रहा होता है लेकिन एक बार फिर से तारगुताई के लोग उसे पकड़ लेते हैं और इस बार उसकी लंबाई बढ़ चुकी है तो वो भाग भी नहीं सकता मगर इस बार भी उसकी किस्मत अच्छी होती है और तारगुताई उसे मारता नहीं बलकि उसके गले में लकड़ी का पट्टा बान देता है और उसे अपने जान की भीक मांगने को कहता है मगर तिमुजीन ऐसा नहीं करता है एक रात तारगुताई तीमुजीन के पास अकेले आता है उसका मज़ाक उड़ाने को तीमुजीन इसी मौके की तलाश में होता है और चालाकी से तारगुताई की हत्या करकर भाग जाता है अब तीमुजीन अपने कबीले को वापस लेने के तयारी करना शुरू कर देता है मगर उससे पहले वो बोर्त के पास जाता है उससे मिलने के लिए जब वो बोर्त के कबीले पहुंचता है तो देखता है बोर्त बड़ी हो चुकी है और बोर्त उसे बताती है कि वो उसका इंतजार सालों से कर रही थी इसके बाद बोर्त और तिमुजीन अपनी मा के घर जाते हैं और दोनों का स्वागत किया जाता है दोनों कुछ साल साथ में रहते हैं मगर एक दिन तीमुजीन के घर पर मेरकीत नाम के कबीले के द्वारा हमला कर दिया जाता है ऐसा है इसलिए क्योंकि तीमुजीन के पिता ने मेरकीत कबीले से ही उसकी माग को अगवा किया था तीमुजीन और बोर्थ गोड़े पर चड़कर भागते रहते हैं मगर तीमुजीन के पित में एक तीर लग जाता है और बोर्थ को अगवा कर लिया जाता है तीमुजीन को पता है कि उसे उसकी पत्नी को छुड़ाना पड़ेगा इसलिए वो जमुखा के पास जाता है जमूखा अब तक बड़ा हो चुका होता है और खान बन चुका होता है वो जमूखा से मदद मांगता है और जमूखा तयार हो जाता है लेकिन एक साल के बाद पलक जपकते ही एक साल बीच जाता है और तिमुजीन और जमूखा मेरकीत कबीले पर हमला कर देते हैं इस लड़ाई में काफी जाना जाती हैं, लेकिन मेरकीत कभीले का नामों निशान मिटा दिया जाता है। तिमुजीन बोर्थ को खोज निकालता है और वो उसे फिर से अपना लेता है। इसके एगले सीन में जश्न का समय होता है। जश्न के वक्त एक इनसान तिमुजीन से पूछने आता है कि युद्ध में जीती हुई चीजों का क्या करे। तिमुजीन जीते हुई चीजों का दस पतिशत रख कर बागी सब कभीले के लोगों में बाट देने को कहता है। जमुका के भी दो लोग tillेमूजीन के कभीले में आ जाते हैं और जमुका को ये पसंद नहीं आता ही कुछ दिनोबाद this तिमुजीन के कबीले से लड़ने को आता है तिमुजीन को पता होता है कि उसके पास ज्यादा हत्यार नहीं है और नहीं लोग इसलिए वो औरतों और बच्चों को भेज देता है और फिर तिमुजीन और उसके लोग लड़ाई को निकलते हैं तिमुजीन ये लड़ाई हार ज देखता है और खरीदने का मन बनाता है मगर उसका सलाकार एक बहुत भिक्षू यह कहता है कि तिमुजीन जैसे लोगों को दास बनाना अच्छी बात नहीं है वो अमीर आदमी उसकी बात नहीं मानता और तिमुजीन को खरीद कर एक पिंजडे में रखता है जहां पर लोग हर रोज उसका मजाक उडाते हैं वो बहुत भिक्षू हर रोज तिमुजीन से आकर माफि मंगता है १ एक दिन वह बहुत भिक्षू तिमुजीन से उसका हार लेता है और बोर्ट की खोज में निकल पड़ता है रिगिस्तान में घुमते घुमते वो बहुत भिक्षू मारा जाता है मगर किसी तरह किसमत से वो बोर्थ के पास पहुंच गया होता है बोर्थ उस हार को देखती है और उसे पता चल जाता है कि तिमूजीन जिंदा है वो फिर तैंगूट सामराज्य के शहर जाती है और उसे तिमूजीन तुरंथी दीख जाता है क्योंकि वो सामने में पिंजड़े में बंद होता है बोर्थ एक साइनिक को रिश्वत देती है और रात में तिमूजीन को भगा कर ले जाती है इसके बाद तिमुजीन को पता चलता है कि उसका एक बेटा और एक बेटी भी है ऐसा पता चलता है कि बोर्थ को किसी और के साथ रहने को मजबूर होना पड़ा था ये देखकर तिमुजीन उससे और भी प्यार करने लगता है और वो बेटे और बेटी को अपना लेता है वो चारो अंत में गाउं जाते हैं और वहां रहने लगते हैं तिमुजीन रोज अपने बच्चों के साथ खेलता है और मजे करता है एक दिन बोर्थ तिमुजीन से कहती है कि मंगोल सिर्फ खाते हैं, पीते हैं एक दूसरे को मारते है ये बात तो चोटी सी होती है लेकिन तिमुजीन के दिल पर घर कर जाती है और वो अपने परिवार को छोड़ कर निकल पड़ता है मंगोलों को एक जुट करने में इसके बाद सीन बदलता है और 1192 का वक्त होता है जमुका की बड़ी सी फौज का सामना करता है तिमुजीन और वो उन्हें हरा देता है युद में हारे हुए जमुका के सेना के जितने भी लोग होते हैं तिमुजीन उन्हें नहीं मारता इससे वो तिमुजीन को धन्यवाद करते हैं और उसका साथ देने को तैयार हो जाते हैं जहां तक कि जमुका की बात है तिम सामराज्य को बरबाद कर देता है इसके बाद यह दिखाया जाता है कि तिमुजीन चंगेश किMother ढूतdis ऑिखाया जा है कि वा त COBरा देता है जाना मेस्ड़न चीजी है जो खड़ा है माद देता है कि है जा इसके में है तिमुझेया जाने मैंमा है जाँ धिご्त दोर डा है जाह भादूंके जा है कि ए判ने म Oui कंझे है सक दोरिod कर दो घूरा आस करते हैdie में